Hi guys, welcome to my YouTube channel engineers stop. और आज के वीडियो में हम 8085 microprocessor के Pin Diagram को डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। तो अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसे सब्सक्राइब कर लें और फर्दर वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें इसके लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो आ, सबसे पहले कुछ बेसिक पॉइंट्स या बेसिक चीज़ें बता देते हैं 8085 microprocessor के बारे में कि ये जो है इसको कब इंट्रोड्यूस किया गया था। 1977 में ये एग्जिस्टेंस में आया था, ठीक है। It is 8 bit microprocessor, ठीक है। ये कितने बिट का microprocessor होता है? 8 बिट का। कई सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में कुछ बहुत बेसिक पॉइंट्स से लेके क्वेश्चन उठाया जाता है, ठीक है, जिनमें से एक आपका ये भी है कि आपका 8085 कितने बिट का microprocessor है, तो आंसर है इसका 8 बिट, ओके। और इसका एक्चुअल नेम क्या रखा गया था? 8085A, okay. And it contains 6200 transistor approx, okay. इसके अंदर कितने ट्रांजिस्टर्स लगभग यूज हुए हैं? अराउंड 6200 ट्रांजिस्टर्स, ओके। और इसका डायमेंशन मतलब इसका साइज़ क्या है? और one sixty four millimetre to two twenty two millimetre. और इसके पास टोटल कितनी पिन्स हैं? 40 पिन्स, ठीक है। अब हम देखते हैं इसके डिटेल्ड डायग्राम को। तो ये आपका 8085 का Pin Diagram <clears throat> है, ठीक है। देखिए अब थोड़ा सा Pin Diagram में आपके पास टोटल कितनी पिन्स है? 40 पिन्स है, ठीक है। और आप एक चीज़ और ध्यान दीजिएगा कि आपके पास जितनी भी पिन्स है, पहली चीज़ पिन का डायरेक्शन 1 से 20 तक यहाँ पे है, ठीक है, लेफ्ट साइड पे, और राइट साइड पे 20 से 40 तक है। डायरेक्शन भी देखिएगा कि नंबरिंग किस हिसाब से की गई है, ठीक है। अब दूसरा पॉइंट ये आपको देखना है कि हर एक पिन के साथ देखिए एरो लगाया है, ठीक है। एरो इसलिए लगाया गया है ताकि आपको ये बताया जा सके कि इस पिन पे ये जो सिग्नल है, ठीक है, ये जो पिन है ये इनपुट को एक्सेप्ट करेगी या आउटपुट देगी, ठीक है। मतलब ये सिग्नल इसके अंदर की तरफ आएगा प्रोसेसर में, या प्रोसेसर से सिग्नल बाहर की तरफ जाएगा, या फिर दोनों डायरेक्शन में काम होगा, ठीक है। मेरी बात को समझिएगा। तो आपके पास जैसे ये जो सबसे पहले एक्स वन एक्स टू है, देखिए इसके साथ एरो जो लगा है ये क्या है, अंदर की तरफ जा रहा है, मतलब ये microprocessor के अंदर ये सिग्नल आएंगे, ठीक है। तो एरो की डायरेक्शन का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। तो कई सेमेस्टर एग्जाम वगैरह में आपसे Pin Diagram बना के एक्सप्लेन करने को पूछा जाता है, ठीक है। तो आप या तो देखिए पहली चीज़ तो आप डायरेक्शंस को याद रखेंगे तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर आप नहीं याद रख पाते हैं तो आप सिर्फ ऐसे लाइन खींच के छोड़ दीजिएगा अगर आप भूल जाते हैं तो, ठीक है। लेकिन बेहतर ये होगा कि आप डायरेक्शंस को याद करके रखें कि कौन सा पिन किस डायरेक्शन में है, ठीक है।
चलिए एक एक करके अब हम लोग पिन्स को ध्यान से देख लेते हैं। अच्छा, इसका डिवीजन किया गया है, एक बार डिवीजन को देख लेते हैं कि आपका ये जो ये इतना है ये आपका एड्रेस बस है, ठीक है। A D zero two A D seven ये आपका क्या है, एड्रेस एंड डेटा बस का कॉम्बिनेशन है, A D zero two A D seven, ठीक है। इसके अलावा ये इधर ये जो आपके मार्क करके रखे गए हैं ये टाइमिंग एंड कंट्रोल सिग्नल्स हैं, ठीक है, कंट्रोल सिग्नल्स हैं। और इसके अलावा ये आपके इंटरप्ट सिग्नल्स जनरेट करने के लिए है, ठीक है। और ये आपके serial input output data transfer के लिए यूज़ किए जा रहे हैं, ठीक है। एंड ये आपका X one and X two है क्रिस्टल इनपुट, ठीक है। कि इसका क्या रोल है इसको अब हम डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो जैसे कि आप लोगों ने Microprocessor के पहले आप लोगों ने अगर कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन पढ़ा है तो आप लोगों ने थोड़ा बहुत पढ़ा होगा कुछ आईसीज़ के बारे में, है ना। एंड गेट की आईसी होती है और गेट की आईसी होती है, जो आपके पास बेसिक लॉजिक गेट्स की आईसी होती है उनमें भी आप वीसीसी एंड ग्राउंड करते हैं, ठीक है। इसी तरह से ये भी आपका एक चिप ही तो है, है ना, ये Microprocessor भी चिप है, तो इसको भी एक्टिव रहने के लिए क्या चाहिए होगा, पावर सप्लाई चाहिए होगा। तो VCC plus five volt power supply provide करने के लिए है एंड वीएसएस जो है ये ग्राउंड करने के लिए है, ठीक है। और ये कौन से पिन नंबर पे है देख लेते हैं, आपका वीसीसी पिन नंबर 40 है, ठीक है। और वीएसएस मतलब इसको आप ग्राउंड भी कह सकते हैं, ये आपका पिन नंबर 20 है, ठीक है। और दोनों का डायरेक्शन क्या है, इनपुट साइड में है, मतलब अंदर की तरफ ये सिग्नल जा रहे हैं, ठीक है। इसके अलावा अगला है आपका X one and X two, ठीक है। X one and X two इस आ, इसका जो यूज़ है, ठीक है, इसका सबसे इम्पॉर्टेंट यूज़ ये है कि एक्स वन और एक्स टू जो है ये जो आपके Microprocessor है, इस Microprocessor की जो इंटरनल फ्रीक्वेंसी है इसको मेंटेन करने का काम करता है, ठीक है। आपके पास ये जो क्लॉक है इसकी इंटरनल फ्रीक्वेंसी इस Microprocessor की हमेशा मेंटेन रहे, इसके लिए X one and X two are used, ठीक है। अब देख लेते हैं, a crystal is connected at these two points, the frequency is internally divided by 2. Therefore, to operate a system at 3 megahertz, the crystal should have frequency of 6 megahertz. Okay, and ये है आपका क्लॉक, ये x1 and x2 कहीं ना कहीं इस ये आपका जो ये क्लॉक सिग्नल है इसी को हेल्प करता है to maintain the internal frequency of the of the microprocessor, ठीक है। और क्लॉक आप बहुत अच्छे से जानते हैं, आपने जब पहले भी पढ़ा होगा, तो जैसे आपके पास ह्यूमन बीइंग के लिए अपना एक क्लॉक है ना, समय से हर एक काम को करना है, ठीक है। सुबह उठते हैं, रात में सोते हैं, लंच करते हैं, डिनर करते हैं। इसी तरह सिस्टम के पास भी कुछ ऐसा चीज़ होना चाहिए ना जिससे ये चीज़ों को अरेंज कर पाए कि पहले क्या करना है, बाद में क्या करना है, ठीक है। और इस चीज़ के लिए सिस्टम के पास अपना खुद का क्लॉक होता है, ठीक है। तो This signal can be used as the system clock for the other devices. ठीक है, अब हम आते हैं आगे। <clears throat> इसके बारे में मैंने आपको बता दिया है। वी एस एस पिन 20 है, इनपुट डायरेक्शन है, एंड पिन 40 पे वी सी सी है, plus 5 volt power supply is connected to VCC and ground signal is connected to VSS. This is already done और ये आपका देखिए यहाँ पे हाईलाइट भी किया हुआ है। ठीक है, अब ये आपके जो x one and x two है, मैंने इसका ओवरऑल डिस्क्रिप्शन आपको दिया है, पर इसके साथ, अ, कुछ और पॉइंट्स हैं, देख लीजिए। These are also called crystal input pins. ठीक है, and, uh, to generate clock signals internally 8085 requires external inputs from the x1 and x2 so that internal frequency could be maintained. ठीक है, ओके, अब हम आते हैं reset in and reset out. ठीक है, तो रीसेट इन देखिए ये क्या है, ये रीसेट इन किसकी तरफ है, इनपुट है, मतलब रीसेट इन सिग्नल जो है ये Microprocessor के लिए इनपुट है, और साथ में लिखा भी है यहाँ पे pin 36 input signal and reset out is pin 3 output signal. ठीक है, तो रीसेट इन क्या होता है, ये Microprocessor को रीसेट करने के लिए यूज़ किया जाता है। ठीक है, it is active low signal. Active low signal होने का मतलब ये है कि जब इस पिन को ज़ीरो मिलेगा, ठीक है, जब इस पिन को ज़ीरो मिलेगा तब ये काम करेगा, तब ये आपके इसको रीसेट कर देगा। एक्टिव लो सिग्नल्स वही होते हैं, जैसे नॉर्मल कंडीशंस में क्या होता है कि जब किसी चीज़ को 1 मिलता है तब वो ऑपरेट करना शुरू करेगा। ठीक है, लेकिन जो भी पिन या जो भी चीज़ें आपकी एक्टिव लो होंगी वो उन्हें जब ज़ीरो मिलेगा, ज़ीरो मिलेगा तब वो एक्टिवेट होंगे, इसीलिए इसका नाम है एक्टिव लो। ठीक है, क्योंकि देखो यहाँ पे आपका ये जो रीसेट इन पिन है इस पे देखो कॉम्प्लीमेंट का सिंबल है, इसीलिए क्योंकि ज-, जब इसको ज़ीरो मिलेगा तो ज़ीरो का कॉम्प्लीमेंट क्या हो जाएगा, 1, और इसको रीसेट इन क्या बन-, मिल जाएगा, Microprocessor को क्या मिलेगा, 1, 1 मिलेगा। इसका मतलब ये समझ जाएगा कि Microprocessor को हमें रीसेट करना है। ठीक है, अच्छा, अब Microprocessor को रीसेट करने का क्या मतलब है, तो Microprocessor को, अ, रीसेट करने से मतलब है clearing the PC and IR. PC का मतलब प्रोग्राम काउंटर, आईआर मतलब इंस्ट्रक्शन रजिस्टर, कि आप किसको क्लियर कर दोगे, पीसी और इंस्ट्रक्शन रजिस्टर को क्लियर कर दोगे। ठीक है, disabling all interrupts except trap. क्यों, अच्छा, सारे इंटरप्ट्स को डिसेबल कर देना होगा ट्रैप को छोड़ के। क्यों ऐसा होगा हम इसको आगे देखेंगे। ठीक है, disable SOD pin, serial output data pin, इसको डिसेबल कर देना है। जितने भी बसेज हैं, data bus, address bus, control bus, सबको डिसेबल कर देना है। और Gives high output to reset out pin, ठीक है। जब भी रीसेट इन को आप एक्टिव करोगे तो ये रीसेट इन पे जब भी ज़ीरो मिलेगा तो Microprocessor खुद को रीसेट करेगा और ये इतनी सारी एक्टिविटीज़ आपकी परफॉर्म होगी। ये खुद तो रीसेट होगा ही और उसके साथ ये high output to reset out pin, ये जो रीसेट आउट पिन है, ठीक है, रीसेट आउट पिन कौन से नंबर पे, थर्ड नंबर पे, ठीक है, इस पे ये वन सिग्नल जनरेट करेगा। मतलब इसके साथ जितनी भी डिवाइसेस कनेक्टेड होंगी इस Microprocessor से, जो भी डिवाइसेस कनेक्टेड होंगी ये उनको भी रीसेट करेगा, ठीक है। तो अब रीसेट आउट का रोल देख लेते हैं। पहली चीज़ तो ये कैसा पिन है, आउटपुट पिन है, ठीक है। मतलब अब Microprocessor दूसरे को कोई सिग्नल दे रहा है और दूसरा कौन है, वो डिवाइसेस जो Microprocessor से कनेक्टेड है। तो it is use to reset the peripheral devices and other ICs on the circuit, ठीक है। It is an output signal, जैसा कि आप ये डायरेक्शन एरो के डायरेक्शन से समझ सकते हैं। It is active high signal, obviously जो वन पे काम करेगा वो एक्टिव हाई है, जो जीरो देने पे एक्टिवेट होगा वो एक्टिव लो है, ठीक है। हाँ, the output on this pin goes high whenever reset is given low signal, ठीक है। रीसेट इनको जब भी ज़ीरो मिलेगा या लो सिग्नल मिलेगा ये आपका हाई हो जाएगा, मतलब Microprocessor खुद तो रीसेट होगा ही और कहेगा कि जो लोग मुझसे कनेक्टेड है वो सारे के सारे रीसेट हो जाएं, ठीक है। And the output remains high as long as reset in is kept low, okay. तो आप जो है मैंने जितने भी पॉइंट्स हर पिन से रिलेटेड हो सकते हैं मैंने सारे कुछ ऐड किए हैं और आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आप अगर आपको लिखना है सेमेस्टर में तब भी आपके पास आपको सफिशिएंट पॉइंट्स मिल जाने हैं पेपर में लिखने के लिए, ओके। चलिए अब हम आते हैं S I D and S O D. Full form क्या है, serial input data for S I D and S O D for serial output data, ठीक है। तो S S O D, S I D कौन सा है, पिन फोर है, ठीक है। ये किसके लिए है, इनपुट के लिए है, ठीक है। मतलब इसका डायरेक्शन किस में है, इनपुट की तरफ है। और पिन फाइव कौन सा है, एस ओ डी, और इसका डायरेक्शन किधर तरफ है, आउटपुट की तरफ है। और ये आपका यहाँ पे हाईलाइट भी किया हुआ है, ठीक है। अब सीरियल इनपुट डेटा नाम से ही पता चल रहा है, तो ये क्या करता है, it takes one bit input from serial port of the eight zero eight five, ठीक है। ये क्या करेगा, सीरियल इनपुट डेटा ले रहा है, इनपुट के लिए है, तो ये जो पोर्ट से एक बिट डेटा को उठाएगा, ठीक है, and stores the bit at the eighth position of the accumulator, ठीक है। अब Microprocessor के अपने कुछ रजिस्टर्स होते हैं जिनमें से एक मतलब एक सबसे कॉमन रजिस्टर है एक्यूमुलेटर, ठीक है। तो अब प्रोसेसर, Microprocessor एक तरह से प्रोसेसर ही तो है, तो आपके पास प्रोसेसर के पास रजिस्टर्स होते हैं जिनमें से एक होता है क्या, एक्यूमुलेटर। और ये क्या करता है, देखो और थोड़ा सिंप्लीफाई करते हैं। सीरियल इनपुट डेटा का मतलब है कि ये पिन क्या करेगा, सीरियल पोर्ट से एक बिट डेटा को उठाएगा और उठा के कहाँ पे रख देगा, MSB पोजीशन ऑफ एक्यूमुलेटर, ठीक है। एंड रिम, रिम मतलब read interrupt mask instruction is use to transfer the bit. और ये काम करने के लिए, मतलब पोर्ट से डेटा को उठा के एक्यूमुलेटर पे रखने के लिए रिम इंस्ट्रक्शन का यूज़ किया जाता है, जिसका फुल फॉर्म क्या होता है, रीड इंटरप्ट मास्क, ठीक है। इसी तरह अब आपका क्या है, सीरियल आउटपुट डेटा, एक्यूमुलेटर से कंटेंट को उठा के सीरियल पोर्ट पे रखना है, ठीक है। तो उसके लिए हम किसका यूज़ करते हैं, एसओडी, ठीक है। उल्टा काम ही तो कर रहे हैं ना, यहाँ पे क्या कर रहे थे हम, सीरियल पोर्ट से डेटा को उठा के एक्यूमुलेटर में ला रहे थे, क्यों? क्योंकि ये तो इनपुट डायरेक्शन में काम कर रहा था। अब क्या है कि हम अपना एक्यूमुलेटर से वन बिट डेटा को उठाएंगे और सीरियल पोर्ट पे रखेंगे, क्योंकि ये आउटपुट पिन है, तो हम इसे बाहर की तरफ भेजेंगे, ठीक है। तो आउटपुट सीरियल पोर्ट पे रख रहे हैं, ठीक है, आउटपुट दे रहे हैं, ठीक। एंड कैसे करते हैं, takes the bit from the eight position of the accumulator, जैसे हमने रखा था उसी सीक्वेंस में हम काम करेंगे। और इस काम को करने के लिए किस इंस्ट्रक्शन का यूज़ किया जाता है, सेम इंस्ट्रक्शन का। तो इसका फुल फॉर्म क्या है, सेट इंटरप्ट मास्क, ठीक है। तो ये हो गया आपका S I D and S O D. S I D का डायरेक्शन इनपुट, एस ओ डी का डायरेक्शन आउटपुट, ठीक है। अब सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट में आते हैं, that is interrupts, interrupts of 8085, ठीक है। तो आपके पास पांच इंटरप्ट पिन है, ठीक है। कौन कौन से हैं, trap, R S T seven point five, R S T six point five, R S T five point five and I N T R. These are all four interrupt pins. आप इसको डायग्राम में भी दे सकते हैं। ये रहा हमारा लाइन से ट्रैप कहाँ से कहाँ तक है, six, seven, eight, nine and ten, ठीक है। सिक्स से लेके टेन तक ये सारे हमारे इंटरप्ट पिन है, ठीक है। चलिए तो अब देखते हैं, हमारे पास इंटरप्ट के कई सारे टाइप होते हैं, ठीक है। जैसे आपके पास क्या क्या टाइप बनता है इंटरप्ट का, maskable interrupt, non maskable interrupt, ठीक है, vectored interrupt, non vectored interrupt, ठीक है। इसी तरह से हमारे पास इंटरप्ट की कई सारी कैटेगरीज हैं, लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ों को हम लेके चल रहे हैं, जैसे मास्केबल एंड नॉन मास्केबल और वेक्टर्ड एंड नॉन वेक्टर्ड, ठीक है। तो मास्केबल इंटरप्ट आपको मैं अगर सिंपल से ही बताऊं कि जैसे ऐसे इंटरप्ट जो अकर हुए, जैसे हमारा प्रोसेसर है, ठीक है, आपका Microprocessor है, ठीक है, इसको कोई इंटरप्ट मिला, ठीक, अगर इस इंटरप्ट को आपका जो प्रोसेसर है वो थोड़ी देर के लिए इग्नोर कर सकता है, ठीक है, इस इंटरप्ट को सर्विस देने के लिए अगर ये थोड़ा सा टाइम ले सकता है, आप इसको आसान शब्दों में कहो अगर इसे थोड़ी देर के लिए इग्नोर कर सकता है, या फिर आप कहो कि थोड़ी देर के लिए अगर प्रोसेसर या Microprocessor इसे डिसेबल कर सकता है, तो ऐसे इंटरप्ट्स को हम क्या कहते हैं, मास्केबल इंटरप्ट। ठीक है, मतलब आपके पास कोई इंटरप्ट ऐसी जनरेट हो रही है जिसके जिसको आप थोड़ी देर के लिए डिले कर सकते हो, जिसकी हैंडलिंग को आप थोड़ी देर के लिए डिले कर सकते हो, इग्नोर कर सकते हो, या फिर इंटरप्ट को कह लो कि आप जिसे थोड़ी देर के लिए डिसेबल कह सक, कर सकते हो, तो ऐसे इंटरप्ट्स को हम क्या कहते हैं, मास्केबल इंटरप्ट्स। ओके, तो which can be enabled और डिसेबल्ड, ठीक है, and enabling and disabling is done by the software instructions. ठीक है, एंड मास्केबल इंटरप्ट्स कौन कौन है, वो कौन से इंटरप्ट्स हैं जिन्हें आप थोड़ी देर के लिए डिले कर सकते हैं, डिसेबल कर सकते हैं, you can say simple words में इग्नोर कर सकते हैं। क्या क्या है, R S T seven point five, six point five, five point five और I N T R. ठीक है, ये सारे आपके क्या है, मास्केबल। अब आते हैं what is non maskable. ऐसे ऐसे इंटरप्ट्स जिनको आप डिसेबल नहीं भी कर सकते किसी भी तरीके से, जिनकी हैंडलिंग जो है वो बहुत ही इम्पॉर्टेंट होती है, ऐसे इंटरप्ट्स को हम क्या कहते हैं, नॉन मास्केबल। ठीक है, तो ऐसे इंटरप्ट्स जिसे प्रोसेसर आपका इग्नोर नहीं कर सकता, डिले नहीं कर सकता या डिसेबल नहीं कर सकता, वो कौन से इंटरप्ट्स हैं, non maskable interrupts. So the interrupts which are always in enable mode are called non-maskable interrupts and these interrupts can never be disabled by the software instruction. ठीक है, and trap is a non-maskable interrupt. तो जितने भी आपने अभी तक इंटरप्ट देखे उसमें से ट्रैप एक ऐसा इंटरप्ट है जिसे आप डिसेबल नहीं कर सकते हैं। ठीक है, ओके, अब देखते हैं कि what are vectored interrupt and what are non vectored interrupt. ठीक है, the interrupts which have fixed memory location for transfer of control from normal execution. देखो, पहली चीज़ इंटरप्ट मेरे ख्याल से आप सभी को पता होगा इंटरप्ट क्या होता है। इंटरप्ट होता है कि कोई ऐसा सिग्नल या कोई ऐसा कॉल जो आपके नॉर्मल एग्जीक्यूशन के फ्लो को ब्रेक कर दे। जैसे हम ऐसे ऐसे लाइन बाय लाइन एग्जीक्यूट कर रहे थे, एक इंटरप्ट आया, हम यहाँ से जंप कर गए कहीं और, यहाँ पे एग्जीक्यूट करने लगे, कुछ ऐसा होता है इंटरप्ट में। ठीक है, तो वेक्टर्ड इंटरप्ट क्या होते हैं, the interrupts which have fixed memory location for transfer of control from normal execution. ऐसे इंटरप्ट जो जिनके अकर होने पे हम किसी एक फिक्स्ड लोकेशन पे जंप कर जाते हैं, ठीक है, उन्हें हम क्या कहते हैं, वेक्टर्ड इंटरप्ट। ठीक है, and each vectored interrupt points to the particular location in memory. और ये कौन कौन से इंटरप्ट्स हैं आपके, वेक्टर्ड इंटरप्ट कौन कौन से हैं, R S T seven point five and six point five, five point five and trap, ये सारे आपके क्या हैं, वेक्टर्ड इंटरप्ट, ठीक है। अब इनका लोकेशन भी फिक्स है, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि ये जो आपके वेक्टर्ड इंटरप्ट हैं ये किस लोकेशन पे मूव करते हैं। अगर आपका R S T seven point five interrupt generate होता है तो आप कौन से लोकेशन पे मूव करेंगे, ये आपका लिखा हुआ है zero zero three C hexadecimal value, ठीक है। R S T six point five interrupt generate होगा तो जीरो जीरो थ्री फोर पे जनरेट करे, आप जंप कर जाओगे। फाइव पॉइंट फाइव इंटरप्ट जनरेट होगा तो जीरो जीरो टू सी वैल्यू पे आप जन, लोकेशन पे आप जंप कर जाओगे। ट्रैप इंटरप्ट जनरेट होगा तो आप जीरो जीरो टू फोर लोकेशन पे जंप कर जाओगे। और इसका जो प्रोसीजर है वो भी लिखा है कि आपको ये एड्रेस मिल कैसे रहा है, क्या है इंटरप्ट का नाम क्या है, आर एस टी सेवन पॉइंट फाइव। जब आप सेवन पॉइंट फाइव में ट्रिपल जीरो एट से मल्टीप्लाई करोगे, ठीक है, तो आपको जो यही लोकेशन मिलेगा आउटपुट में, हेक्साडेसिमल वैल्यू आपको यही मिलेगी। जब आप सिक्स पॉइंट फाइव में ट्रिपल जीरो एट से मल्टीप्लाई करोगे तो आपको क्या मिलेगा, थ्री फोर ही मिलेगा, जीरो जीरो थ्री फोर ही मिलेगा, ठीक है, रिजल्ट, ठीक है। इसी तरह जब आप फाइव पॉइंट फाइव को ट्रिपल जीरो एट से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो ये मिलेगा, ठीक है। फोर पॉइंट फाइव को ट्रिपल जीरो एट से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको ये मिलेगा, ठीक है। ये आपके सारे वेक्टर्ड इंटरप्ट हैं। तो एक चीज़ आप समझिएगा, आपके इंटरप्ट कई तरह के होते हैं, ठीक है। हमने जैसे बताया कि ये अब इसमें से देखा जाए तो ये तीनों क्या है, मास्केबल है, लेकिन ट्रैप आपका कैसा है, नॉन मास्केबल है, ठीक है। लेकिन वेक्टर्ड एंड नॉन वेक्टर्ड के टर्म में देखें तो ये हमारा वेक्टर्ड की कैटेगरी में सारे फॉल कर रहे हैं, ठीक है, ओके। अब नॉन वेक्टर्ड क्या है, नॉन वेक्टर्ड ऐसे इंटरप्ट है which don't have fixed memory location for transfer of control from normal execution, जिनके आप जिनके आकर होने पे ज़रूरी नहीं है कि हम किसी एक फिक्स्ड लोकेशन पे मूव करें, हमें पता नहीं है कि हम कहाँ मूव करेंगे, ठीक है, ठीक है। The address of the memory location is sent along with the interrupt, कहाँ जंप करना है वो इंटरप्ट के साथ आपको बता दिया जाएगा, ठीक है। पहले से कोई ऐसा फिक्स नहीं है कि अगर ये इंटरप्ट आ रहा है तो आपको यहीं पे जाना है, नहीं, जब इंटरप्ट जनरेट होगा तो उसके साथ आपको ये बता दिया जाएगा कि आपको कहाँ जंप करना है या कहाँ मूव करना है प्रोग्राम कंट्रोल को, ठीक है। तो इंटरप्ट में तो होता ही है, इंटरप्ट जनरेट हुआ तो इसका मतलब आपका नॉर्मल एग्जीक्यूशन फ्लो ब्रेक हो जाता है और आप नए नए लोकेशन से एग्जीक्यूट करना शुरू कर देते हैं। अच्छा, नॉन वेक्टर्ड इंटरप्ट का एग्जाम्पल क्या है, I N T R is non vectored interrupt. तो आइए थोड़ा पीछे चलते हैं, देख लेते हैं क्या क्या हमने देखा था, कौन कौन से इंटरप्ट थे हमारे पास। हमारे पास था फाइव इंटरप्ट्स की बात की थी, ठीक है, कौन कौन सा, trap, R S T seven point five, six point five, five point five and I N T R, ठीक है। तो ये सारे हमारे हो गए इंटरप्ट्स, इनके बारे में हमने टाइप के बेसिस पर डिस्कस कर लिया। अब देख लेते हैं what are priority of these interrupt, ठीक है। तो ट्रैप जिसको जो है हाईएस्ट प्रायोरिटी दी गई है, ठीक है, और R S T seven point five second priority पे है, six point five third priority, five point five fourth priority and I N T R is fifth priority, ठीक है। इसका मतलब ये है कि अगर ये चारों या पांचों एक साथ जनरेट होते हैं तो किसको प्रायोरिटी मिलेगी, ठीक है, किसकी हैंडलिंग पहले होगी, उसके लिए सबकी इन इंटरप्ट्स की प्रायोरिटी भी सेट कर दी गई है, ठीक है। तो अब हम थोड़ा-थोड़ा देख लेते हैं हर एक इंटरप्ट के बारे में। तो जितनी चीज़ें हमने अभी पढ़ी उन्हीं से सब कुछ कंक्लूड करते हैं कि ट्रैप क्या है, नॉन मास्केबल है, ठीक है, इसको हाईएस्ट प्रायोरिटी दी गई है क्योंकि नॉन मास्केबल है इसलिए इसे आप डिसेबल नहीं कर सकते, ठीक है। हाँ, इसका मतलब है it means trap signal must go from low to high, ठीक है, आप हाई टू लो इसे नहीं कर सकते, लो टू हाई करोगे, ठीक है, and must remain high for certain period of time, ठीक है। इसका यूज़ कब होता है, क्यों ये नॉन मास्केबल बनाया गया है, इसका रीज़न ये है कि इसका यूज़ तभी किया जाता है जब पावर फेलियर हो या इमरजेंसी शट ऑफ हो, उसी केस में ट्रैप इंटरप्ट का यूज़ किया जाता है। चलिए अब R S T seven point five के बारे में देख लेते हैं। It is pin number seven और इनपुट सिग्नल है, it is maskable interrupt, it is on second highest priority and ये जो है और एक इंटरप्ट की कैटेगरी है, it is positive edge triggered only, okay, और इसके साथ मास्केबल इंटरप्ट है और इसके साथ आप ये भी कह सकते हैं कि it is vectored interrupt, right. आगे आते हैं six point five, it is maskable, it is third highest, it is level triggered, ठीक है, and the pin has to be held high for a specific period of time. six point five can be enabled by E I instruction and it can be disabled by D I instruction, ठीक है। Enable interrupt, E I and D I मतलब disable interrupt, ठीक है। अब आर एस टी 5.5 पे आते हैं। It is also maskable, fourth highest priority, level triggered and इसे भी कुछ स्पेसिफिक टाइम के लिए पिन को हाई रखा जाएगा and it is very similar to R S T six point five, ठीक है। I N T R के बारे में आ जाते हैं। It is maskable interrupt, it has the lowest priority, it is general purpose interrupt and it is an interrupt request signal, ठीक है। तो अगर किसी डिवाइस को कोई भी इंटरप्ट देना है, मतलब अगर कोई डिवाइस है, अगर उसे Microprocessor से कम्युनिकेट करना है या कुछ हेल्प चाहिए, तब वो इंटरप्ट रिक्वेस्ट करेगी किसके through, I N T R pin के थ्रू, जो कि कौन सा है, पिन नंबर 10, ठीक है। और I N T A क्या है, I N T A it stands, it stands for interrupt acknowledgement, ठीक है। जैसे ही अगर देखो I N T R and I N T A क्या है, I N T R कोई भी पेरिफेरल डिवाइस जो है अगर उसे किसका ये माइक्रो प्रोसेसर से कुछ काम है, ठीक है, या माइक्रो प्रोसेसर से कुछ हेल्प चाहिए, तो वो क्या करेगा, इंटरप्ट सिग्नल देगा किसको, माइक्रो प्रोसेसर को बताएगा कि आई नीड यू, मुझे आपकी मदद की ज़रूरत है। तो इसका नाम क्या है, इंटरप्ट रिक्वेस्ट, ठीक है। जब माइक्रो प्रोसेसर को पता चलेगा कि अच्छा मेरी किसी को मेरी हेल्प चाहिए, कोई डिवाइस है या कोई डिवाइस है या कोई सर्किट है जिससे मेरी हेल्प चाहिए, तो उसके जब माइक्रो प्रोसेसर आपका उसकी रिक्वेस्ट को हैंडल करने के लिए तैयार हो जाएगा, जब उसको वो सर्विस देने के लिए तैयार हो जाएगा, तो वो उसको एक्नॉलेजमेंट देगा, ठीक है, बताएगा कि हाँ मुझे आपका सिग्नल मिल गया है। It is an active low signal. Active low होने का ये मतलब है कि ये जीरो पे एक्टिवेट होगा, ठीक है। Low output on this pin indicates that microprocessor has acknowledged the INTR request and it is an interrupt acknowledgement sent by the microprocessor after INTR is received, ठीक है। तो INTR के रिस्पॉन्स में माइक्रोप्रोसेसर आपका INTA जनरेट करता है, ठीक है। तो ये दोनों INTR and INTA ये दोनों आपस में इंटर रिलेटेड हैं। देखिए पास पास में है, एक पिन नंबर टेन है, INTR अंदर की तरफ आ रहा है बाहर से, और ये जो है बाहर की तरफ जा रहा है INTA, मतलब प्रोसेसर जो है बाहर ये सिग्नल भेज रहा है, ठीक है। अब हम आते हैं एड्रेस एंड डेटा पिन्स। तो आप सभी लोग जानते हैं कि आपके पास तीन तरह के बसेस होते हैं, address bus, data bus and control bus, ठीक है। तो एड्रेस बस आपका क्या है, एड्रेस बस आ, क्या डिफाइन करता है कि आपके पास कितने बिट का एड्रेस है, ठीक है। और एड्रेस बस की ज़रूरत क्या है, अगर आपको मेमोरी के किसी पर्टिकुलर लोकेशन पे मूव करना है तो आपके लिए उसे एड्रेस की ज़रूरत है, ठीक है। उस लोकेशन के एड्रेस की हमें ज़रूरत पड़ेगी और एड्रेस हमें, हम उस एड्रेस तक पहुंचेंगे कैसे, with the help of address bus, ठीक है। एड्रेस बस के थ्रू आपका प्रोसेसर और मेमोरी आपस में कनेक्टेड रहते हैं, ठीक। तो the address bus is used to send the address to memory and it selects one of the many locations in the memory. और 8085 में कितने बिट का एड्रेस है, 16 बिट का एड्रेस है, ठीक है। 8085 जो माइक्रो प्रोसेसर है ये कितने बिट का एड्रेस जनरेट करता है, 16 बिट का, ठीक है। Data bus, it is used to transfer data between microprocessor and the memory and data bus is of 8 bit, ठीक है। ये तो हुई address bus and data bus की बात, ठीक है। अब देखिए आपका डेटा बस कित डेटा बस कितने बिट का है माइक्रो प्रोसेसर में, 8085 में 8 बिट का, ठीक है। तो आपका जो लो ये जो डेटा बस है मतलब D zero to D seven, ठीक है, ताकि हमें नंबर ऑफ पिन्स बढ़ानी ना पड़े। जैसे देखो अब मेरी बात को समझिएगा, हमने जो है एड्रेस बस, ये जो एड्रेस के लीस्ट सिग्निफिकेंट बिट थे A naught to A seven को हमने डेटा बस मतलब D naught to D seven इन दोनों पिन को आपस में मल्टीप्लेक्स कर दिया गया है, आपस में साथ में मिला दिया गया है। उसका रीज़न ये है कि अगर हम इसको अलग अलग करते तो उससे हमारा एक नुकसान होता कि हमारे पास नंबर ऑफ पिन्स बढ़ जाती, ठीक है, मतलब आपके Microprocessor में नंबर ऑफ पिन्स बढ़ानी पड़ती। फिर ये हुआ कि अगर हम सेम पिन्स को डेटा बस और एड्रेस बस दोनों की तरह यूज़ कर ले तो क्या बुराई है, ठीक है। तो इसीलिए आपका जो डेटा बस है, मतलब जो डेटा पिन्स है means D naught to D seven और जो एड्रेस की जो लोअर बिट्स हैं, ठीक है, जो एड्रेस की एल एस बी है उसको आपस में मिक्स कर दिया गया है, मतलब D naught to D seven और A naught to A seven को एक साथ मर्ज कर दिया गया है, ठीक है। इसीलिए इसका नाम क्या है, A D zero to A D seven. और ये कहाँ से कहाँ तक है, pin number nine twelve to pin number nineteen and these are bi directional, ठीक है। This these pins serve the dual purpose of transmitting lower order address and data bytes, ठीक है। ये एड्रेस को भी ट्रांसफ़र करते हैं और डेटा बाइट को भी ट्रांसफ़र करते हैं, ठीक है। अच्छा, अब हम आते हैं ए एट टू ए फिफ्टीन, ये आपके क्या है, मतलब ये आपके यूनी डायरेक्शनल एड्रेस बस है, ठीक है। एड्रेस पिन्स है from A eight to fifteen, मतलब ये आपका हाई ऑर्डर एड्रेस बिट है, ठीक है। ये आपका high order order address bus है, बस है A eight to A fifteen, और आपका ये वाला जो A naught to A seven था ये आपका lower order of address bit था, ठीक है। तो ये आपका पिन नंबर ट्वेंटी वन से पिन नंबर ट्वेंटी एट तक है, ठीक है। These pins carry the higher order of the address bus. The address is sent from the microprocessor to memory and these eight pins are switched to high impedance state during the hold and reset mode, ठीक है। अच्छा, अब हम आते हैं सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ए एल ई, ये आपका है pin number thirty. A L E pin number thirty है और इसका फुल फॉर्म है एड्रेस लैच इनेबल, कभी कहा जाता है, कभी कभी इसे कहते हैं इनेबल एड्रेस लैच, ठीक है। दोनों भी दोनों ही आप कह सकते हैं। अब इसका काम क्या है, आपने ये तो कह दिया कि भाई हम ए डी ज़ीरो से ए डी सेवन तक उसको हम यूज़ करेंगे एड्रेस भेजने के लिए भी और डेटा को भी भेजने के लिए हम इन्हीं बिट्स का यूज़ करेंगे। लेकिन कब ये तय होगा, कैसे डिसाइड होगा कि कब ये एड्रेस भेजेगा, कब ये डेटा को भेजेगा, ठीक है। तो इसके लिए ए एल ई सिग्नल का यूज़ किया जाता है। तो if A L E is equals to one, अगर ए एल ई की वैल्यू वन है, ठीक है, तो आपका जो ये A D zero to A D seven है ये किसकी तरह काम करेगा, ये एड्रेस बस की तरह काम करेगा, ठीक है। और अगर आपका ये जो ए एल ई है ये ज़ीरो है तो ये आपका जो बस है ये कैसे काम करेगा, डेटा बस की तरह काम करेगा, ठीक है। तो ALE का बेसिक पर्पस क्या है, it indicates whether bus function as the address bus और डेटा बस। ये जो हमने AD0 और AD7 को आपस में मल्टीप्लेक्स कर दिया है, ये कब एड्रेस बस की तरह काम करेगा, कब डेटा बस की तरह काम करेगा, ये आपका कौन बताएगा, ALE signal, ठीक है। अब हम आते हैं S naught and S one की तरफ, ठीक है। S naught and S one are called status pin. कौन से पिन है ये, pin number 29 and pin number 33, ठीक है। ये आपको बताते हैं कि एट ये जो आपका माइक्रो प्रोसेसर है इसमें अभी करंट टाइम पे क्या काम चल रहा है, ठीक है। तो अगर आप देखिए, अगर आप इसको चेक करें एस नॉट और एस वन को, और अगर इससे आपको दोनों पे ज़ीरो ज़ीरो सिग्नल मिलता है तो इसका मतलब अभी माइक्रो प्रोसेसर हॉल्ट स्टेट में है, मतलब हॉल्ट स्टेट को आप नो ऑपरेशन भी कह सकते हैं, ठीक है। अच्छा, अगर आपको एस नॉट और एस वन पे, एस नॉट पे ज़ीरो और एस वन पे वन मिलता है, इसका मतलब माइक्रो प्रोसेसर कौन सा ऑपरेशन परफॉर्म कर रहा है, राइट ऑपरेशन परफॉर्म कर रहा है, ठीक है। और अगर आपको आप ये मिले कि एस नॉट पे वन सिग्नल मिल रहा है और एस वन पे ज़ीरो मिल रहा है, इसका मतलब आपका माइक्रो प्रोसेसर अभी रीड ऑपरेशन परफॉर्म कर रहा है। और अगर एस नॉट और एस वन दोनों पे वन वन मिलता है तो इसका मतलब आपका ऑपरेशन, आपका कौन सा ऑपरेशन अभी माइक्रो प्रोसेसर कर रहा है, ऑपकोड फेच का, ठीक है। तो एस नॉट और एस वन आपके माइक्रो प्रोसेसर के स्टेटस को बताते हैं कि अभी आपका जो माइक्रो प्रोसेसर है वो कौन सी एक्टिविटी को परफॉर्म कर रहा है, ठीक है। आई ओ ऑब्लिक एम ये आपका बताता है कि अभी किस तरह का ऑपरेशन परफॉर्म हो रहा है। जैसे आप जानते हैं ना कि आपका जो कंप्यूटर होता है वो दो मोड में ऑपरेशन परफॉर्म करता है, दो तरह के ऑपरेशन होते हैं, एक होता है मेमोरी ऑपरेशन, एक होता है इनपुट आउटपुट ऑपरेशन। तो अभी क्या चल रहा है, ठीक है, क्या परफॉर्म हो रहा है, इनपुट आउटपुट ऑपरेशन परफॉर्म हो रहा है या मेमोरी ऑपरेशन परफॉर्म हो रहा है, ये जानने के लिए कौन सा पिन का यूज़ किया जाता है, इनपुट आउटपुट और मेमोरी, ठीक है। पिन नंबर 34 और इसका डायरेक्शन क्या है, आउटपुट मतलब बाहर की तरफ है, ठीक है। This pin tells whether input output और मेमोरी ऑपरेशन is being performed, ठीक है। इफ इनपुट आउटपुट और मेमोरी is equals to one, तो इसका मतलब देखो अगर इसको वन मिल रहा है, अगर इस पिन पे वन मिल रहा है, इसका मतलब ये वन गया तो मेमोरी के लिए ये, इस पे तो देखो एम पे कॉम्प्लीमेंट लगा है, ठीक है, तो इसके पास जब वन जाएगा तो ये तो इसको ज़ीरो मिल जाएगा। इसका मतलब कौन काम कर रहा होगा आपका, input operation, input output operation perform हो रहा है। अगर input output oblique M is equals to zero तो इसका मतलब मेमोरी ऑपरेशन आपका परफॉर्म किया जा रहा है, ठीक है। अब अब ध्यान से समझिए कि ये जो इनपुट आउटपुट वाला सिग्नल है और एस नॉट एस वन, इन तीनों के कम्बिनेशन से अब हम समझ सकते हैं कि आपके माइक्रो प्रोसेसर में कौन सा ऑपरेशन परफॉर्म हो रहा है, ठीक है। तो अगर आपका ये ज़ीरो है, ठीक है। ज़ीरो होने का मतलब है कि अभी ये कौन सा ऑपरेशन चल रहा होगा, मेमोरी ऑपरेशन, ठीक है। बाकी एस नॉट एस वन वाला आप जानते ही हैं कि वन वन है, इसका मतलब ऑपकोड फैच हो रहा है, कहाँ हो रहा है, मेमोरी ऑपरेशन, ठीक है। उसके बाद अगर, अच्छा वो तो मेरे, हाँ ठीक है, चलिए मेमोरी रीड, इसका मतलब ये ज़ीरो है, ठीक है, मेमोरी रीड हो रहा है मतलब ये आपका ये ज़ीरो देना पड़ेगा तभी आप मेमोरी ऑपरेशन परफॉर्म कर पाएंगे, और एस नॉट और एस वन वन ज़ीरो होंगे, ठीक है। मेमोरी राइट है, ये वाला सिग्नल आपका ज़ीरो रहेगा और ये ज़ीरो वन। अब इनपुट आउटपुट रीड करना है तो इसका मतलब आपको इसे क्या करना पड़ेगा, वन करना पड़ेगा, और रीड करने के लिए यहाँ पे सिग्नल्स क्या होने चाहिए, वन ज़ीरो, और राइट करने के लिए ज़ीरो वन, और इंटरप्ट एक्नॉलेजमेंट के लिए ये सारा क्या होना चाहिए, ऑल वन, ठीक है। एंड लास्ट वन कि जब यहाँ पे आपका ये हाई इम्पिडेंस स्टेट में रहेगा, ठीक है, तो यहाँ पे ऑल ज़ीरो, तभी आपका क्या रहेगा, हॉल्ट ऑपरेशन, ठीक है। चलिए अब हम आते हैं रीड सिग्नल। अब तो आप इसको ऐसे समझ लीजिए कि these are control signals, ठीक है। तो आपके अब कंट्रोल सिग्नल्स एक तरह से यहीं से शुरू हो गए हैं, जब आप इनपुट आउटपुट ऑपरेशन होगा या मेमोरी ऑपरेशन होगा, ठीक है, यहीं से आपका कंट्रोल सिग्नल शुरू हो गया है, ठीक है। रीड सिग्नल किसके लिए है, रीड ऑपरेशन के लिए, ठीक है। तो आ, ये कौन सा नंबर पिन पे है, पिन नंबर थर्टी टू पे, ठीक है। और it is an active low signal. Active low होने का मतलब जब इसे ज़ीरो मिलेगा तभी एक्टिवेट होगा। And it is control signal used for read operation either from memory or from the input device. Okay, a low signal indicates data on the data must be placed either from the selected memory location or from the input device. Memory location आपको ये एड्रेस बस प्रोवाइड करेगा या एड्रेस लाइंस प्रोवाइड करेंगी, और सिग्नल यहाँ से जनरेट होगा, जो लोकेशन सेलेक्टेड होगा वहीं से डेटा को उठा के आपको मेमोरी में रख देना है, ठीक है। एंड uh, अब हम आते हैं राइट वाले पे, ठीक है। तो write stands for W R stands for write, obviously it is also active low signal and used for write operation either into memory or output devices. A low signal indicates that data on the data must be written into selected memory location or into the output device. Read and write are very simple pins, तो इसीलिए मैं इस पर बहुत फोकस नहीं कर रही हूँ कि मुझे लग रहा है कि आप इसको समझ रहे होंगे, ठीक है। अब एक ये पिन जो है आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट है, रेडी पिन, ठीक है। ये आपका पिन नंबर थर्टी फाइव है, डायरेक्शन is input, ठीक है। This pin is used to synchronize the slower peripheral, peripheral devices with fast microprocessor, ठीक है। इस पिन का यूज जो है, जो आपकी जो स्लो पेरिफेरल डिवाइसेस हैं, ठीक है, इनको Microprocessor के साथ सिंक्रोनाइज करने कराने के लिए यूज़ किया जाता है, मतलब स्पीड मिसमैच ना हो इसके लिए आपका ये पिन यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो It senses whether a peripheral is ready to transfer data or not. Means ये जो रेडी सिग्नल है ये चेक करेगा हर एक पेरिफेरल डिवाइस को जो कनेक्टेड है, ठीक है, जो आपकी स्लो स्पीड पेरिफेरल डिवाइसेस है उनको ये चेक करेगा कि क्या ये डिवाइस डेटा ट्रांसफ़र करने के लिए तैयार हो गई है या नहीं है, ठीक है। और अगर आपको रेडी पे हाई मिल रहा है, मतलब आपका जो ये रेडी पिन है इस पे आपको वन मिल रहा है, ठीक है, तो इसका मतलब ये है कि पेरिफेरल डिवाइस is ready, ठीक है। और अगर आपको रेडी वाली पिन पे ज़ीरो मिल रहा है, लो मिल रहा है, तो इसका मतलब Microprocessor को तब तक वेट करना पड़ेगा जब तक इसको हाई सिग्नल ना मिल जाए। रेडी पिन पे जब हाई सिग्नल मिल जाएगा इसका मतलब device is ready to transfer data, और अगर ज़ीरो मिल रहा है तो इसका मतलब Microprocessor को तब तक वेट करना होगा जब तक ये हाई ना हो जाए, ठीक है। So it is useful for interfacing the low speed devices, ठीक है। अब कुछ पिन्स आते हैं इंपॉर्टेंट, होल्ड, और इसके साथ आपको मिलता है एच एल डी ए। तो अगर आपने डी एम ए पढ़ा है, data D M A direct memory transfer है ना, तो डी एम ए के टाइम पे आप इंटरप्ट वगैरह सेंड करने के लिए, डी एम ए रिक्वेस्ट करने के लिए आप होल्ड सिग्नल का यूज़ करते हैं, ठीक है। तो hold pin is use to request the microprocessor for D M A transfer, ठीक है। And this request is sent by the D M A controller. और डी एम ए कंट्रोलर आपके कौन कौन से हैं, एक है intel 8257 and Intel 8237। These are two D M A controllers and it indicates that another device is requesting the use of address and data bus. Okay, and having received hold request, the microprocessor releases the use of bus as soon as the current machine cycle is completed and internal processing may continue. ठीक है, and after the uh, removal of hold signal the processor regains the bus. और इसके बाद आते हैं H L D A. H L D A hold, uh, holds for, stands for hold acknowledgement. तो microprocessor use this pin to acknowledge the receipt of hold signal. अगर आपको याद हो, जैसे हमने यूज़ किया था ना I N T R and I N T A, तो इंटरप्ट रिक्वेस्ट सेंड की गई, ठीक है, और उसके रिस्पॉन्स में Microprocessor क्या भेज रहा था, I N T A, interrupt acknowledgement. उसी तरह यहाँ पे डी एम ए ट्रांसफ़र के लिए जो डिवाइस थी उसने क्या सिग्नल भेजा, होल्ड, ठीक है, और उसके रिस्पॉन्स में आपका जो Microprocessor होता है ये कौन से सिग्नल को भेजता है, एच एल डी ए, मतलब होल्ड एक्नॉलेजमेंट, ठीक है। Acknowledgement, uh, acknowledge the receipt of hold signal. When HLDA signal goes high, address bus, data bus, read, write, input, output and memory pins are tri-stated, and this means they are cut off from the external environment. अब इसको कौन यूज़ करेगा? अब ये जो है आपके जो पेरिफेरल डिवाइस है, जो एक्सटर्नल डिवाइस है, वो डायरेक्टली आपके डेटा बस, मेमोरी और ये जो भी आपके डेटा बस, एड्रेस बस, इन सबको डायरेक्टली एक्सेस करेंगे और डायरेक्ट डेटा को ट्रांसफ़र करेंगे। तो ये हमारा हो गया एच एल डी ए, ठीक। आई होप कि आपको pin diagram of microprocessor 8085 समझ में आया होगा। अगर आपको कोई डाउट है तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं, और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो please do like, share and subscribe my YouTube channel. Thank you for watching. Thank you guys. Stay home, stay safe, take care, bye bye.